नमस्कार, संस्कृत कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं संस्कृत की पुस्तक शेमुषी दो, कक्षा दसवीं का पाठ चार, शिशुलालनम्। शिशुलालनम् का अर्थ है बाल स्नेह, यानी कि शिशु को स्नेह। तो लिखा है चतुर्थः पाठः शिशुलालनम्। पहले हम संस्कृत में देखते हैं, फिर इसका हिंदी अर्थ देखेंगे। तो देखते हैं, प्रस्तुतोऽयं पाठः दिङ्नाग विरचितः संस्कृतस्य प्रसिद्ध नाट्यग्रन्थः कुन्दमाला इत्यतः पंचमांकात् संपादनं कृत्वा संकलितोऽस्ति। यानी कि यह पाठ दिंगनाग द्वारा विरचित संस्कृत के प्रसिद्ध नाट्य ग्रंथ, नाटक ग्रंथ कुंदमाला से लिया गया है। कुंदमाला के पंचम अंक यानी पांचवें अंक से लिया गया है। अत्र नाटकांशे रामः स्वपुत्रौ लवकुशौ सिंहासनम् आरोहयितुम् इच्छति, किंतु उभावपि सविनयं तं निवारयतः। सिंहासनारूढ़ः रामः उभयो रूपलावण्यं दृष्ट्वा मुग्धः सन् स्वक्रोडे गृह्णाति। तो इसका अर्थ है कि इस नाटक के अंश में राम अपने दोनों पुत्रों लव और कुश को सिंहासन पर बैठाना चाहते हैं, आरोहयितुम इच्छति, सिंहासन पर बैठाने की इच्छा करते हैं, किंतु उभावपि सविनयम तम निवारित, लेकिन वे दोनों विनय के साथ मना कर देते हैं, निवार निवारित कर देते हैं, यानी कि मना कर देते हैं कि हम सिंहासन पर नहीं बैठेंगे। सिंहासा सिंहासनारूढ़ रामा, सिंहासन पर आसीन राम, उभयो रूप लावण्यम दृष्ट्वा, दोनों के रूप लावण्य को देखकर मुग्धः, मुग्ध हो जाते हैं, सन स्वक्रोड़े गृह्णाति, फिर उन दोनों को वो अपनी गोद पर बिठा लेते हैं। तो पाठेस्मिन् शिशु वात्सल्य वात्सल्य से मनोहारी वर्णनम विद्यते। तो इस पाठ में शिशु वात्सल्य का मनोहारी वर्णन हुआ है। तो आप देखिए इस तरह से पाठ समझ सकते हैं कि लव कुश जो है वो राम के दरबार में आए हुए हैं, भगवान श्री राम के दरबार में आए हैं अपने गुरु वाल्मीकि के कहने से, और वहाँ पर जो है राम भगवान उनके रूप लावण्य पर मुग्ध हो जाते हैं। तो अपनी उन वो कहते हैं कि आप राज सिंहासन पर बैठ जाइए, लेकिन वो राज सिंहासन पर बैठने के लिए मना कर देते हैं कि ये राजा का सिंहासन हम नहीं बैठेंगे। लेकिन जो भगवान राम है वो उनको अपनी गोद में बिठाने के लिए तैयार कर लेते हैं और गोद में बिठाते हैं। तो यहाँ पे शिशु वात्सल्य का वर्णन इस पाठ के अंदर किया गया है। यह पाठ जो है संस्कृत वांग्मय के प्रसिद्ध नाटक कुंदमाला के पंचम अंक से लिया गया है और इसके रचयिता जो हैं प्रसिद्ध नाट्यकार दिंगनाग हैं।
ये आप लोग जान लीजिए। तो इस नाट्यांश में श्री राम लव व कुश को राज सिंहासन पर बैठाना चाहते हैं, किंतु वे दोनों शालीनतापूर्वक मना कर देते हैं। तो सिंहासनारूढ़ श्री राम लव व कुश की सुंदरता से आकर्षित होकर उन दोनों को अपनी गोद में बिठा लेते हैं और प्रसन्न होते हैं। इस पाठ में शिशु स्नेह का अत्यंत मनोहारी वर्णन प्रस्तुत किया गया है। रामायण के नायक श्री राम के पुत्र प्रेम व सीता के प्रति अनुराग को यहाँ पर देखा जा सकता है। लव कुश के प्रति राम का स्वाभाविक प्रेम बार बार प्रकट हो रहा है और दोनों बेटों को गोद में बैठाकर श्री राम का उनको दुलारना अत्यंत मनोहारी लग रहा है। यहाँ रामायण की रामायण के रचयिता वाल्मीकि की तथा लवकुश द्वारा वर्णित विष्णु कथा की प्रशंसा करने के साथ साथ इसे पढ़ने सुनने वाले को भी आनंदित और पवित्र करने की सामर्थ्य का वर्णन करके इसे अलौकिक महत्व प्रदान किया गया है। यानी बताया गया है कि विष्णु भगवान की जो कथा है वो सबको पवित्र करने वाली है। वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण का महत्व यहाँ पर दर्शाया गया है लवकुश और श्री राम की कथा के द्वारा। तो आगे बढ़ते हैं। लिखा है सिंहासनस्थः रामः, यानी कि श्री राम जो हैं सिंहासन पर आसीन हैं। ततः प्रविशतः विदूषकेनोपदिश्य मार्गौ तापसौ कुशलवौ। तो विदूषक के द्वारा उपदिश्य मार्ग पर तपस्वी कुश और लव आते हैं और उसके द्वारा प्रवेश करते हैं। प्रविशतः प्रवेश करते हैं भगवान श्री राम के दरबार में। विदूषकः, विदूषक कह रहा है इत इत आर्यो, यानी कि इधर से इधर से दोनों आर्यों, आर्यों यानी द्विवचन है तो दोनों को बोल रहा है लव और कुश को, जैसे बोलते हैं ना इधर से इधर से आइए, तो मतलब वो रास्ता जो है प्रदर्शित कर रहा है विदूषक दोनों को, दोनों तपस्वियों को। इसके बाद लिखा है कुश लवौ, तो कुश लवौ रामम उपसृत्य प्रणम्य चा, भगवान श्री राम को जो है प्रणाम करके बोलते हैं अपि महा अपि कुशलम महाराजस्य, महाराज क्या आप कुशल हैं? भगवान श्री राम से पूछ रहे हो क्या आप कुशल हैं? तो रामा, राम भगवान बोल रहे हैं युष्मद दर्शनात् कुशलम इव भवतो किम वयम अत्र कुशल प्रश्नस्य भाजनम एव। तो युष्मद दर्शनात् यानी आप दोनों के दर्शन से कुशल ही हूँ, भवतो किम वयमत्र, क्या आप दोनों के यहाँ पर वयम यानी मैं, तो यहाँ पर मैं से तात्पर्य है भगवान श्री राम का, वयम का अर्थ होता है हम वैसे, है ना। तो युष्मद दर्शनात् आप दोनों के दर्शन से कुशल ही हैं, भवतो किम वयमत्र कुशल प्रश्न से भाजनमेव, क्या हम भी आपके कुशलता का प्रश्न करने के अधिकारी हैं, भाजन हैं, क्या हम आपसे आपकी कुशलता पूछ सकते हैं? न पुनर्अतिथि जन समुचितस्य कंठाश्लेषस्य, तो कहते हैं ना, पुनरतिथि समुजन चितस्य, मतलब अतिथियों को तो समुचित अच्छी प्रकार से कंठाश्लेष गले से ही लगाना चाहिए। परिष्वज्य, इस प्रकार से राम दोनों का आलिंगन करते हैं। अहो हृदय ग्राही स्पर्शा, और गले लगाते हुए कहते हैं अहो हृदय को ग्रहण करने वाला स्पर्श है ये तो, यानी दिल को चुराने वाला स्पर्श है। उन दोनों का, बालकों का मनमोहक स्पर्श जो है राम को बड़ा अच्छा लगता है। इस प्रकार कहकर राम दोनों को आधे सिंहासन पर बैठाते हैं। लिखा है देखिए, आसनार्ध मुपवेश्यति, आधे राज सिंहासन पर दोनों को बैठाते हैं राम। चित्र में भी आप देख सकते हैं। इसके बाद क्या लिखा है, उभौ राज उभौ राजासनम खलवेतत् न युक्त मध्यास न युक्तम अध्यासितुम। तो दोनों बोलते हैं ये ना निश्चित ही ये राजा का आसन है, इस पर हमारा बैठना उचित नहीं है। तो राम बोलते हैं कुछ रुककर, कुछ रुकने के बाद राम बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं राम, सव्यवधानम, सव्यवधानम न चारित्र लोपाय, यानी चरित्र के लोभ के लिए नहीं, व्यवहृत मध्यास्यता सिंहासनम। तो कहते हैं कि चरित्र के लोभ के लिए नहीं बैठिए, गोद में ही बैठ जाइए, तब तो गोद से युक्त सिंहासन पर बैठिए, ऐसा कहते हैं राम। तो उभव दोनों बोलते हैं अनिच्छाम नाटयत, मतलब अनिच्छा का नाटक करते हैं, जैसे इच्छा नहीं है उनकी राज सिंहासन पर बैठने की, तो बोलते हैं गोद में बैठने की, तो बोलते हैं राजन अलमति दाक्षिण्येन, यानी अनिच्छा का नाटक करते हुए कहते हैं कि राजन अत्यधिक कुशलता न दिखाएं। इसके बाद राम राम बोलते हैं अलमति शालीनतया, यानी कि अत्यधिक शालीनता प्रकट ना करें। तो वहाँ पर उन्होंने लवकुश ने बोला कि ज़्यादा कुशलता ना दिखाएं, चाहते तो थे बैठना राम की गोद में, लेकिन क्या करें, राजा हैं वो। तो वहाँ लवकुश कह रहे हैं कि अत्यधिक कुशलता ना दिखाएं, हम जानते हैं कि आप हमें बैठाना चाहते हैं। तो राम भी बोले अत्यधिक शालीनता प्रकट ना करें। ठीक है, इस प्रकार से राम ने उत्तर दिया। अब फिर आगे श्लोक दिया है, तो राम कह रहे हैं भवति शिशुजनो वयोनुरोधाद गुणमहतामपि लालनीय एव व्रजति हिम करोपि बालभावात पशुपति मस्तक केत कच्छद्वत्वम, यानी भवति शिशुजनो वयोनुरोधात, तो गुण महतामपि लालनीय एव, इसका अर्थ है कि गुणवान लोगों के द्वारा कम उम्र के कारण शिशुजन लालन स्नेह करने के ही योग्य हैं। यानी गुणवान लोग जो होते हैं बच्चों से प्रेम ही करते हैं, क्योंकि बच्चों की आयु देखकर, उनका छोटा छोटी अवस्था देखकर जो गुणवान लोग हैं वो बच्चों पर क्रोध नहीं करते, बल्कि बच्चों से प्रेम करना तो उनका स्वभाव होता है। तो बाल भाव के कारण ही चंद्रमा भी पशुपति यानी शिवजी के मस्तक पर केतकी के पुष्पों से बने जूड़े के समान सुशोभित होता है। देखिए लिखा है व्रजति हिमकरोपि, व्रजति यानी सुशोभित होता है, हिमकरो हिमकर यानी चंद्रमा, अपि यानी भी, बाल भावात यानी बाल भाव के कारण, पशुपति यानी भगवान शिव के, मस्तक यानी मस्तक पर, केतकच्छद्वत्वम यानी केतकी के पुष्पों के जोड़े के समान। तो कह रहे हैं यहाँ पे कि चंद्रमा भी जो है, हिमकर भी जो है, व्रजति यानी सुशोभित होता है।
बाल भावात यानी बाल भाव के कारण पशुपति मस्तक यानी भगवान शिव के मस्तक पर केतकच्छदवत्वम यानी कि केतकी के पुष्प के जोड़े के समान। तो इस प्रकार से राम जो है लवकुश से कहते हैं। इसके बाद राम क्या कह रहे हैं, एषा भवतो सौंदर्य अवलोकित जन अवलोकित अवलोक जनितेन कौतूहलेन, यानी कि यह आप दोनों के सौंदर्य अवलोकन से जनित जो कौतूहल है इसके कारण मैं पूछ रहा हूँ, यानी बड़े कौतूहल से इच्छा से मैं पूछ रहा हूँ, आप लोगों के सौंदर्य के दर्शन से जो मेरे अंदर उत्कंठा जागी उससे मैं पूछ रहा हूँ। पृच्छामि यानी पूछ रहा हूँ, क्षत्रिय कुल पितामहयो सूर्य चंद्रयो हो को वा भवतोर वंशस्य कर्ता, यानी कि क्षत्रिय कुल के पितामह यानी क्षत्रिय कुल में पिताओं के भी पिता सूर्य चंद्रयो सूर्य और चंद्रमा में से को वा भवतोर वंशस्य कर्ता, आप दोनों के वंश का कर्ता कौन है सूर्य और चंद्रमा में से, जो क्षत्रिय कुलों में से पिताओं के भी पिता हैं, यानी क्षत्रिय कुल के जो पूर्वज हैं सूर्य और चंद्र, जिनसे सूर्यवंश और चंद्रवंश निकला है। तो जो सबसे बड़े हैं क्षत्रिय कुल में सूर्य और चंद्रदेव, उनमें से आप किनके वंश के जो है वंशज हैं, मतलब इन दोनों में से कौन जो है आपके वंश का कर्ता है, तो ऐसा पूछते हैं। तो लव बोलते हैं भगवान सहस्रादीधिति, हे भगवान, या फिर श्री राम जो भगवान सहस्रादीधिति यानी सहस्र किरणों वाले, हजारों किरणों वाले सूर्यदेव भगवान हैं, वही हमारे वंश के कर्ता हैं, यानी कि हम सूर्यवंश से संबंध रखते हैं। तो राम बोलते हैं, राम क्या बोलते हैं, आगे बढ़ते हैं। कथम कथम स्मत कथम स्मत समानाभिजनौ संवृतौ, यानी कि कथम अस्मद, इसको अलग अलग करेंगे, कथम अस्मद समान अभिजनौ संवृत्तौ। तो क्या कहना चाह रहे हैं कि हम समान कुल में उत्पन्न होने वाले कैसे हो गए, आप तो तपस्वी हैं और मैं राजा हूँ। तो राम को ये जिज्ञासा हुई कि सूर्यवंश में तो मैं उत्पन्न हूँ, फिर हम दोनों समान कुल में उत्पन्न कैसे होने वाले हो गए, या तो आप जो है किसी सूर्यवंशी राजा के बेटे हैं और सूर्यवंशी राजा तो मैं ही हूँ। तो राम को ये थोड़ी सी जिज्ञासा हुई। तो विदूषक बोला उन दोनों बालकों से, तो विदूषक क्या बोलता है, किम द्वयोरप्येकमेव प्रतिवचनम, क्या आप दोनों का भी यही प्रत्युत्तर है राम के लिए। तो लव बोलते हैं, लव का कहना है यहाँ पे भ्रातरावावाम सोदरियो स उदरियो, यानी कि एक उदर से जन्म लेने वाले सहोदर, तो हम दोनों सहोदर हैं। भ्रातरा वावाम यानी हम दोनों जो है भ्रातर आवाम, भ्रातरम आवाम यानी हम दोनों जो हैं वो भ्रातर यानी भाई हैं और एक ही उदर से जन्म लेने वाले सगे भाई हैं। ये जो है वहाँ पर लव कहते हैं, कुश कहते हैं भगवान श्री राम से, क्षमा करें, हाँ लव कहते हैं। तो इसके बदले में फिर भगवान राम कहते हैं समरूपा शरीर सन्निवेशा, शरीर की बनावट से तो आप दोनों समान हैं। वयसस्तु न किंचित अनंतरम, अवस्था से भी अंतर नहीं लग रहा है, यानी कि आयु भी एक जैसी लग रही है, फिर ये, फिर आप दोनों ये कैसे कह सकते हैं कि हम दोनों भाई हैं? आपकी आयु भी समान है और आपकी अवस्था भी एक जैसी है, शारीरिक बनावट शारीरिक बनावट भी एक जैसी है, तो फिर आप दोनों भाई कैसे हो गए, एक साथ कैसे जन्म ले सकते हैं? तो लव जो राम के इस प्रश्न पर लव बोलते हैं आवाम यमलव, यानी कि हम दोनों जुड़वे हैं, जुड़वे भाई हैं, तो जुड़वे भाई तो एक साथ जन्म ले सकते हैं। तो इस प्रकार से राम के प्रश्न का उत्तर देते हैं लव कि आवाम यमलव, हम दोनों जो हैं जुड़वे हैं। यमलव द्विवचन शब्द है यहाँ पे, हम दोनों जुड़वा हैं। तो राम राम बोलते हैं रामा संप्रति युज्यते किम नाम ध्येयम, अच्छा ठीक है, किम नाम ध्येयम, आप दोनों के नाम क्या हैं? तो लव बोलते हैं लवः आर्यस्य वंदनायाम लव इत्यात्मानं श्रावयामि, आर्य की वंदना में, आपकी वंदना में, आर्य राम की वंदना में लव इत्यात्मानं श्रावयामि, लव इस प्रकार से इति आत्मानम अपने आप को श्रावयामि सुनाता हूँ, यानी कि अपने आप के बारे में बताता हूँ कि मैं लव हूँ, मेरा नाम लव है। कुशम निर्देश, और कुश की तरफ निर्देश करते हुए वो कहते हैं आर्योपि गुरु चरण वंदनायाम, आर्य भी गुरु चरण में वंदना करें। तो कुश कहते हैं कुशा अहम अपि कुश इत्यात्मानं श्रावयामि, मैं भी, अहम अपि कुश, मैं भी कुश हूँ, इति आत्मानं श्रावयामि, इस प्रकार मैं अपने आप का परिचय देता हूँ। ये लव है और मैं कुश हूँ, इस प्रकार से कुश बोलते हैं। श्रावयामि यानी सुनाता हूँ, परिचय देता हूँ, बताता हूँ। तो लव इस प्र, कुश इस प्रकार से मैं बताता हूँ, इति आत्मानं कुश इत्यात्मानं, तो कुश इत्यात्मानं श्रावयामि, मैं भी कुश इस नाम से अपना परिचय देता हूँ, श्रावयामि यानी सुनाता हूँ, अपने बारे में बताता हूँ। तो आगे राम कहते हैं अहो उदात्त उदात्त रम्या सम समुदाचारा, अहो कितने उदात्त आचरण है, कितने महान विचार हैं आपके, आचरण एटिकेट्स जो हैं कितने महान हैं, कितना अच्छा सदाचार है आपके अंदर। अहो उदात्त रम्य, रम्य यानी रमणीय, मन को भाने वाला, सम उदाचारा। आगे किम नाम ध्येयो भवतुर गुरु, अब इच्छा होती है कि आपका गुरु कौन है, टीचर कौन है, आपके अंदर इतने अच्छे आचरण है, तो गुरु के बारे में बताइए जरा। तो राम बोलते हैं अरे अत्यधिक रमणीय सदाचार है आपके, आप दोनों के गुरु का नाम क्या है? इस प्रकार से गुरु का नाम पूछते हैं। तो वो दोनों में से लव बोलते हैं लवः ननु भगवान वाल्मीकि, निश्चय ही भगवान वाल्मीकि ये हमारे गुरु हैं। तो रामः, राम पूछते हैं केन संबंधेन, किस संबंध से वे आपके गुरु हैं? तो लवः, लव बोलते हैं उपनयन, उपनयनोपदेशेन, उपनयनोपदेशेन यानी कि उपनयन संस्कार से उन्होंने हमारा उपनयन संस्कार किया, इसलिए वे हमारे गुरु हैं। फिर राम बोलते हैं अहम अत्र भवतोः जनकम नाम तो विदितुम इच्छामि, मैं यहाँ पर अहम अत्र भवतोः यानी आप दोनों के, जनकम यानी पिता का, नाम तो यानी नाम को, नाम से वेदितुम इच्छामि सुनना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ, मैं अब आपके पिता को नाम से जानना चाहता हूँ, आपके पिता का नाम क्या है? तो लवह यानी कि लव जो है बोलते हैं नहीं जानाम्यस्य नामधेयम, मैं उनका नाम नहीं जानता हूँ। न कश्चिदस्मिन् तपोवने, ना ही तपोवन में कोई तस्य नाम व्यवहरति, उनके नाम को व्यवहार में लाता है, यानी तपोवन में भी कोई उनके बारे में बात नहीं करता जहाँ पे हम दोनों रहते हैं, इसलिए हम उनके नाम को नहीं जानते। तो राम बोलते हैं अहो महात्म्यम, अहो कितना बड़प्पन है कि उन आपके पिता का नाम नहीं लिया जाता। तो कुश कहते हैं, कुशा जानाम्यहम तस्य नामधेयम, जानामि अहम दो शब्दों से मिलके बना है, जानामि अहम मैं जानता हूँ, तस्य नामधेयम उनका नाम। तो राम बोलते हैं कथ्यताम, बताइए कहिए। कुश कहते हैं निरनुक्रोशो नामः, यानी उनका नाम है निर्दयी, निर्दयी नाम है। निरनुक्रोशो यानी निर्दयी, नामः यानी नाम, यानी नाम है। अरे निर्दयी नाम कैसा नाम होता है? तो राम जो है बड़े सोच में पड़ जाते हैं और राम कहते हैं वयस्य अपूर्वम खलु नाम ध्येयम, हे मित्र निश्चय ही अपूर्व नाम है। अपूर्व यानी कि अनोखा नाम है ये तो, कि निर्दयी, निर्दयी तो बड़ा अनोखा नाम है। तो इतने में विदूषक विचिन्त्य यानी सोचकर बोलता है एवं तावत पृच्छामि, एवं तावत यानी कि इस प्रकार जो है कौन, मैं पूछता हूँ आपसे, निरनुक्रोश इति कम एव भणति, निर्दयी है इस प्रकार कौन कहता है आपसे? दोनों से पूछता है विदूषक लव और कुश से कि आपके पिता का नाम निर्दयी है ऐसा कौन कहता है, बताइए तो ज़रा। तो कुश कहता है अम्बा यानी कि माँ, हमारी माँ कहती है कि तुम्हारे पिता निर्दयी हैं, तुम्हारे पिता का नाम निर्दयी है। तो विदूषक बोलता है कि किम कुपिता एव भणति, क्या वो कुपित होकर यानी क्रोध, क्रोधित होकर ऐसा कहती हैं, क्रोध से ऐसा कहती हैं, अथवा उत प्रकृतिस्था, अथवा प्राकृतिक रूप यानी स्वाभाविक रूप से ही ऐसा कहती हैं या क्रोधित होकर कहती हैं, ये बताइए। तो विदूषक उनसे पूछता है किम कुपिता एवं एवं भणति, क्या कुपित होकर यानी कुपिता होकर क्रोधित होकर ऐसा कहती हैं या उत प्रकृतिस्था या फिर स्वाभाविक रूप से ऐसा कहती हैं। तो कुश बोलते हैं यद्यावयोर्बाल भाव जनितम किंचित विनयम पश्यति, यदि इसको अलग अलग करेंगे, यदि आवयोः बाल भाव जनितम पश्यति तदा एवं अधिक्षिपति, यानी कि जब वे हमारे बाल भाव से जनित किंचित अविनयम यानी थोड़ी बहुत हम पे अविनय हो जाती है, अविनम्रता हो जाती है, यानी कि हम जो है शैतानी करते हैं, तो पश्यति जब वो ऐसा देखती हैं, तदा एवं अधिक्षिपति यानी तब जो है हमसे ऐसा कहती हैं। क्या कहती हैं कि निरनुक्रोशस्य पुत्रो, हे निर्दयी के पुत्रों, पुत्रों यानी द्विवचन है, तो निरनुक्रोशस्य पुत्रो कि तुम दोनों निर्दयी के पुत्र हो। तब क्या कहती हैं कि हे निर्दयी के पुत्रों चंचलता मत करो, शैतानी मत करो। तो निर्दयी के पुत्रों शब्द से संबोधित करती हैं। तो इस प्रकार से विदूषक बोलता है एतयोर यदि पितुर्निरक्रोश इति नामधेयम एतयोर्जननी तेनावमानिता निर्वासिता एतेन वचनेन दारको निर्भर्त्स्यति। यानी कि एतयोर यदि इस प्रकार यदि पितुर पितुर्निरोक निर, निरनुक्रोश इति, आपके पिता का निरनुक्रोश यानी निर्दयी नाम नाम ध्येयम इस प्रकार से बताती हैं, तो एतयोर जननी क्या जननी को तेनावमानिता, क्या वो उस पिता के द्वारा अवमानित है आपकी जननी, यानी कि अपमान किया गया है क्या उनका, या निर्वासिता या फिर उनको निर्वासित किया गया है जो वे पुत्रों को इस प्रकार डांटती हैं। एतेन वचनेन दारको निर्भर्त्स्यति, दारको यानी पुत्रों को, निर्भर्त्स्यति यानी डांटती हैं, एतेन यानी इस प्रकार के, वचनेन यानी वचनों से, क्या माता को पिता ने अपमानित किया है या घर से निष्कासित कर दिया है, घर से निकाल दिया है, निर्वासित कर दिया है, जो वे इस प्रकार से पिता को जो है क्या कहकर अपने आप दोनों के पिता को वो निर्दयी कहकर जो है आप दोनों को डांटती हैं, तो इसका क्या कारण है? क्या उनको उनके पति ने निर्वासित कर दिया है या फिर अपमानित किया है कभी? तो इतने में राम बोलते हैं स्वगतम, अपने आप में ही बोलते हैं। राम को सब समझ में आती है अपनी स्थिति, जैसे सीता जी को निष्कासित किया गया था तो राम अपने मन में सोचते हैं धिंग मामेवं भूतम, मैंने भी ऐसा ही किया था तो मुझे धिक्कार है, अपने आप में ही कहते हैं राम मुझे धिक्कार है। सा तपस्विनी मत कृते नापराधेन स्वपत्यमेवं मन्यु गर्भै रक्षैर रक्षरै निर्भर्त्स्यति, कि मुझे धिक्कार है जो वह तपस्विनी यानी कि सीता मेरे द्वारा किए अपराध के कारण अपने पुत्रों को डांटती है। आंसू से युक्त होकर वो देखते हैं, उनको अपनी याद आ जाती है अपनी पूरी घटना की। तो क्या लिखा है, सवाष्पम अवलोकयति, सवाष्प यानी आंसू से युक्त होकर, स यानी युक्त होकर, वाष्प यानी आंसू से, अवलोकयति यानी देखते हैं। राम की आंखों में आंसू आ जाते हैं अपनी घटना को याद करके कि सीता जी को किस प्रकार से निर्वासित किया गया था और उन्हें उनको कितना अपमान जो महसूस हुआ होगा। तो क्या वो भी अपने पुत्रों को ऐसी डांटती होंगी? तो उनको एकदम वो सामने वही छवि दिखाई देती है जैसे वो सीता जी के ही पुत्रों, राम के ही पुत्रों। तो राम इसके बाद कहते हैं आंखों में आंसू भर के, अति दीर्घः प्रवासोयम दारुणश्च, उस बात को टालने के लिए कि यह प्रवास बहुत लंबा है, अत्यंत लंबी बातचीत हो गई। तो विदूषकम अवलोक्य जनांतिकम, विदूषक की ओर देखकर वो कहते हैं कुतूहले नाविष्टो मातर मनयोर नाम तो वेदितुम इच्छामि, यानी कि मैं इन दोनों की माता को नाम से जानना चाहता हूँ। न युक्तम च स्त्रीगत मनोयुक्तम, हालांकि स्त्री के विषय में पूछना उपयुक्त तो नहीं है। विशेष तप विशेष तपोवने, विशेष तौर पर तपोवन में जाकर तो पूछा नहीं जा सकता, तपोवन में तो पूछना सही भी नहीं है कि स्त्री किसी स्त्री के बारे में जाकर पूछा जाए। तत् को अत्राभ्युपाया, तो अब यहाँ पर क्या उपाय किया जाए, कौन सा उपाय है जिसके द्वारा जाना जाए। मैं इनकी माता के बारे में जानना चाहता हूँ, तो मुझे माता का नाम बताइए। लव से वो दोनों बालकों से पूछते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि जनांतिकम अहम पुनः पुनः पृच्छामि, विदूषक फिर से पूछता है, मैं आपसे फिर से पूछता हूँ, किम नाम ध्येया युवयोर जननी, आप दोनों की माता का जो है क्या नाम है। युवयो यानी आप दोनों की, जननी यानी माता का, किम यानी क्या, नाम ध्येय यानी नाम है। तो लव बोलते हैं तस्याः द्वे नामनी, उनके दो नाम हैं। तो विदूषक कहता है कथम इव, इस प्रकार कैसे, कथम यानी कैसे, इव यानी यह, यह कैसे, उनके दो नाम कैसे हैं बताइए जरा। तो लवः, लव कहते हैं तपोवनवासिनो देवीति, तपोवनवासी जो है देवी, इति यानी देवी, इस प्रकार के नाम से, नामना ह्वयंती नाम से संबोधित करते हैं, बुलाते हैं, आह्वयंती यहाँ पे अलग करेंगे तो नामना आह्वयंती देवी इति, देवी अलग इति अलग, देवी इति नामना आह्वयंती। तो तपोवनवासी जो हैं वो देवी इस नाम से बुलाते हैं, आह्वान करते हैं। और भगवान वाल्मीकिर वधूरिति, और भगवान वाल्मीकि उनसे वधू यानी कि बहू कहते हैं। जैसे एक ससुर जो है वो अपनी बहू को संबोधित करता है, अपने बेटे की बहू को बुलाता है, तो ऐसे ही वो अपने बेटे की बहू मानते हैं। जो है वृद्ध हैं वाल्मीकि ऋषि, और वयोवृद्ध होने के कारण वो उनको अपनी बहू समान मानते हैं। तो कहते हैं भगवान वाल्मीकि क्या बोलते हैं उनको, वधू इति, भगवान वाल्मीकि ही, विसर्ग का रा बन गया, ऊपर रा चढ़ गया, तो वाल्मीकि ही वधूहु इति, तो यहाँ पे भी विसर्ग का जो है रा बन गया है, और इति में छोटी की मात्रा मिलने से वो विसर्ग जो है रा पे छोटी की मात्रा लग गई है। तो भगवान वाल्मीकि वधू इति, तपोवनवासी तो देवी कहते हैं, कहते हैं, और भगवान वाल्मीकि वधू कहते हैं, बहू कहते हैं। तो राम, राम बोलते हैं अपीच इतस्तावद वयस्य, हे मित्र, वयस्य यानी मित्र, तो भगवान राम कहते हैं मित्र क्षण भर के लिए इधर आओगे, विदूषक को बुलाते हुए कहते हैं, विदूषक से बुलाते हैं, मुहूर्त मात्रम अपि च इतस्तावद वयस्य, क्या यहाँ आएंगे मित्र, मुहूर्त मात्रम एक क्षण के लिए। तो विदूषक कहता उपसृत्य आज्ञापयतु भवान, वहाँ पर आकर आगे बढ़कर कहता है आज्ञापयतु, आज्ञा कीजिए भवान, आप आज्ञा कीजिए, भवान यानी आप, आज्ञापयतु यानी आज्ञा कीजिए। तो राम विदूषक से कहते हैं आपी कुमार यो नरयोस्माकं च सर्वथा समरूपा कुटुंब वृत्तांता, क्या कुमारों का, इन दोनों कुमारों का और हमारा समरूप कुटुंब वृत्तांत है, यानी हमारा और इनका जो कुटुंब का वृत्तांत है, घर की जो कहानी है, कुटुंब की जो कहानी, वो एक जैसी लग रही है क्या, एक जैसी है क्या, इस प्रकार से प्रश्न करते हैं। और नेपथ्य यानी चले जाते हैं। नेपथ्य में जाने के बाद जो है राम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इयति वेला संजाता रामायण गानस्य नियोगः किमर्थम न विधीयते, यानी कि इयति बेला संजाता, इतना समय बीत गया, इयति यानी इतना, वेला यानी समय, संजाता यानी बीत गया, इतनी बेला बीत गई, इतना समय बीत गया, रामायण गानस्य, रामायण गान का नियोगः यानी कार्य, किमर्थम न विधीयते, किस लिए नहीं किया जाता, रामायण के गान का कार्य किया जाए जिसके लिए दोनों तपस्वी आए हैं रामायण को गाने के लिए, वो क्यों नहीं किया जा रहा है। तो दोनों बोलते हैं उभव, उभव यानी कि लव और कुश बोलते हैं, राजन उपाध्याय दूतोस्मान त्वरयति, उपाध्याय के जो दूत हैं यानी हमारे गुरु के जो दूत हैं, अस्मान त्वरयति हमें जो है शीघ्रता करने के लिए कह रहे हैं। उपाध्याय का जो दूत है वो हमको शीघ्रता करने के लिए कह रहा है। वाल्मीकि ऋषि का दूत जो है कह रहा है कि शीघ्रता कीजिए और जल्दी आइए। तो राम कहते हैं मयापि सम्माननीय एव मुनि नियोगा, मयापि यानी मेरे लिए भी सम्माननीय है, एव ही मुनि नियोगा यानी मुनि का जो यानी मुनि का जो कार्य है वो मेरे लिए भी सम्माननीय है। मयापि सम्माननीय एव मेरे लिए भी सम्माननीय ही है, मुनि नियोगा मुनि का कार्य, तथा ही क्योंकि, क्यों सम्माननीय बता रहे हैं देखिए श्लोक में, भवन्तौ गायन्तौ कविरपि पुराणो व्रत निधिर गिराम संदर्भोयम प्रथम अवतीर्णो वसुमतीम कथा चेयम श्लाघ्या सरसिरुह नाभस्य नियतम पुनाति श्रोतारम रमयति च सोयम परिकरः। यानी कि आप दोनों उस रामायण का गान करने वाले हैं जिसके कवि जो हैं स्वयं पुराण ऋषि व्रतनिधि वाल्मीकि हैं। यहाँ पर कह रहे हैं वो भवंतो गायंतो, आप दोनों जिस कथा को गा रहे हैं, कविरपि उसके कवि हैं, पुराणो व्रत निधिर पुराण पुराण ऋषि व्रतनिधि व्रतों के निधि भगवान वाल्मीकि, गिराम संदर्भोयम प्रथम अवतीर्णो या अवतीर्णो वसुमतीम। और गिरा के संदर्भ में देखा जाए, वाणी के विषय में देखा जाए तो ये प्रथम अवतीर्णो सबसे पहले अवतरित हुआ वाणी ग्रंथ है वसुमती में, यानी धरती पर, धरती पर उत्पन्न होने वाला, बोली में बोला जाने वाला सबसे पहला ग्रंथ जो है रामायण है। सबसे पहले ग्रंथ को मैं सुनने वाला हूँ जो कि पुराण ऋषि वाल्मीकि के द्वारा जो है जिसके कवि हैं, और आप दोनों जिसको गाने वाले हैं महान तपस्वी वाला, तो मैं क्यों नहीं सुनना चाहूँगा। मेरे लिए तो ये सम्माननीय है वाल्मीकि ऋषि का ये काम कितना महान है कि मैं इस ऐतिहासिक ग्रंथ का जो है पात्र बनूंगा जो कि रामायण नाम से वाल्मीकि ऋषि ने लिखा है और इस विश्व का पहला वाणी ग्रंथ है। तो कथाम चेयम श्लाघ्या सरसिरुहा नावस्य नियतम, कथाम यानी ये कथा जो है, कथा चेयम श्लाघ्या ये सराहनीय कथा है, क्योंकि सरसी रोहा रोहनावस्य यानी कमल नाभ, सरसी रोह यानी कमल नाभ यानी जिनकी नाभि से निकला है, जो कि कमल नाभ भगवान विष्णु की कथा है। तो कमलनाभ भगवान विष्णु के पावन चरित्र से युक्त ये कथा जो है श्लाघ्या यानी सराहनीय है, क्योंकि ये कथा जो है सबको पवित्र करने वाली है। पुनाति यानी पवित्र करने वाली है, श्रोतारम यानी श्रोताओं को, सुनने वालों को तो ये कथा पवित्र कर देती है। भगवान विष्णु की कथा इतनी प्रभावशाली है कि सुनने वालों को पवित्र कर देती है। रमयति च स्वयं परिकरः, और जो है आनंदित करती है सभी को। तो इस प्रकार की ये कथा है। इस प्रकार से श्लोक में भगवान राम कहते हैं कि भवंतो गायंतो कविरपि पुराणो व्रत निधिर गिराम संदर्भोयम प्रथम अवतीर्णो वसुमतीम कथा चेयम श्लाघ्या सरसिरुहनावस्य नियतम पुनाति श्रोतारम रमयति च सोयम परिकरः। यानी कि आप दोनों उस रामायण का गान करने वाले हैं जिसके कवि स्वयं पुराण ऋषि व्रतनिधि वाल्मीकि हैं और धरती पर यह सबसे पहले अवतरित हुआ वाणी ग्रंथ है। भगवान विष्णु के पवित्र चरित्र से युक्त यह कथा सराहनीय है।
यह निश्चित ही संयोग से श्रोताओं को पवित्र करती है और आनंदित करने वाली है। तो इस प्रकार से भगवान श्री राम ये श्लोक कहते हैं। इसके बाद क्या कहते हैं, वयस्य यानी कि मित्र, अपूर्वोयम मानवानां सरस्वत्यावतारः तदहं सुहृज्जन साधारणं श्रोतुमिच्छामि। अपूर्वोयम यानी कि ये अपूर्व कथा है, अनोखी कथा है मनुष्यों के लिए। मानवानाम यानी मनुष्यों की अनोखी कथा, सरस्वत्यावतारा और सरस्वती का अवतार है। तदहम सुहृज्जन साधारणं श्रोतुमिच्छामि, वह मैं श्रेष्ठ जन साधारण के हृदय में स्थित भाव को सुनना चाहता हूँ। श्रोतुम इच्छामि सुनना चाहता हूँ। सुहृद जन साधारण यानी अच्छे श्रेष्ठ जनों, साधारण जनों के हृदय में स्थित। तो आगे क्या कह रहे हैं, इस ऐसी कथा को मैं सुनना चाहता हूँ। श्रोतुम इच्छामि। सन्निधीयन्ता सभासदा, हे सभासदों बैठिए। सन्निधीयन्ताम सभासदा, सभासदों से कह रहे हैं श्री राम बैठिए। आगे कह रहे हैं प्रेष्यतामस्मदंतिकम सौमित्री, यानी कि सौमित्री यानी लक्ष्मण को यहाँ पर भेजिए। प्रेष्यतामस्मदंतिकम मेरे पास जो है, प्रेष्यताम यानी भेजी, भेजिए, प्रेष्यताम यानी भेजिए, और अस्मदंतिकम यानी मेरे पास, सौमित्री यानी लक्ष्मण को, मेरे पास लक्ष्मण को भेजिए। अहम अपेत अपेत योश्चिर योश्चिरासन परिखेदम, मैं भी इन लोगों की लंबे समय की पीड़ा को हरण करूं, बहुत देर से ये आए हुए हैं। अब यहाँ पे चाहे इन लोगों की मान लीजिए चाहे आप लोगों की मान लीजिए, मतलब वो कहना चाह रहे हैं कि मैं सभी लोगों की जो पीड़ा है बहुत समय से, उस पीड़ा को हरण करना चाहता हूँ। इस कथा के द्वारा वो जो पीड़ा हरण हो जाएगी। और क्या कह रहे हैं राम कि अहम अप्ये अहम अप्येत योश्चिरासन परिखेदम विहरणम कृत्वा अपनयामि, यानी कि अहम अपि अहम अपि येत योश्चिरासन परिखेदम विहरणम कृत्वा अपनयामि। परिखेदम यानी थकान, पीड़ा। तो अहम अहम यानी मैं, अपि यानी भी, तयो यानी तयो यानी उनकी, चिरासन परिखेदम यानी लंबे समय, चिरासन यानी लंबे समय की, परिखेदम यानी पीड़ा को, विहरणम यानी हरना चाहता हूँ, और हरण करके, विहरणम कृत्वा उस पीड़ा को हरण करके, अपनयामी दूर करना चाहता हूँ। मैं भी इस पीड़ा को दूर करना चाहता हूँ इस कथा के पाठ के द्वारा, इस कथा के गान के द्वारा। तो इस प्रकार से राम उस कथा की प्रशंसा करते हैं, लव कुश के साथ बातचीत और शिशु वात्सल्य उनका समाप्त होता है। इति निष्क्रांताः सर्वे, इस प्रकार से सभी लोग जो है निकल जाते हैं। तो ये यहाँ पर पाठ की सारी एक्सप्लेनेशन पूर्ण होती है। तो काफ़ी लंबा वीडियो रहा, आधे घंटे का, जिसमें ये पूरे पाठ की एक्सप्लेनेशन संपूर्ण हो पाई। ये एक नाटक का अंश है, जो कि नाटक का नाम है जिस नाटक का नाम है कुंदमाला, प्रसिद्ध नाटक है और उसके पंचम अंक से जो है हिस्सा संपादित है और इसके प्रसिद्ध नाट्यकार जो हैं, इसके लेखक जो हैं दिड़्नाग हैं। तो इस प्रकार से ये नाटक था, नाटक का अंश था और इसका नाम है शिशुलालनम्, यानी कि बाल स्नेह, शिशु को स्नेह, बच्चे को स्नेह। तो यहाँ पर राम ने लव कुश के प्रति स्नेह किया, इसीलिए इस पाठ का नाम जो है शिशुलालनम् रखा गया है। धन्यवाद। और ये बड़ा चैप्टर हुआ, इसके प्रश्न उत्तर और अभ्यास का वीडियो जो है अलग से बनाएंगे, तो उसको भी ज़रूर देखिएगा। धन्यवाद।